अभी कल ही मैं अपना YouTube स्क्रॉल कर रहा था एंड तभी अचानक से मेरे सामने ये वाला शॉर्ट आ गया। इसका टाइटल था कौन है दुनिया का number one YouTuber. I mean सबको पता है कि बिगेस्ट इंडिविजुअल यूट्यूबर है प्यूडीपाई एंड बिगेस्ट चैनल है टी सीरीज। बट इस शॉर्ट को देखने के बाद मैं थोड़ा सा शॉक्ड हो गया क्योंकि कोई तो है अपेरेंटली जिनके पास इनसे भी ज्यादा सब्सक्राइबर्स है। सो आज के इस वीडियो में इसी चीज के बारे में बात करेंगे कि कैसे ये चैनल दुनिया का नंबर वन चैनल बन गया एंड क्या mrbeast इस चैनल को हरा सकता है या नहीं। सो लेट्स स्टार्ट। सो चलो सबसे पहले इस शॉर्ट को देख लेते हैं।
अगर मैं आपसे पूछूं कि दुनिया का सबसे बड़ा यूट्यूबर कौन है तो आपका जवाब होगा टी सीरीज, पॉपी पाई या mrbeast. लेकिन दुनिया का सबसे बड़ा यूट्यूबर है पवेल रादेव, जिसके चैनल का नाम है द सोल पब्लिशिंग। क्या आप भी इस चोमू को नहीं जानते? मैं आपको बताता
चोमू बोलने की क्या जरूरत थी। एनीवेज देखते चलो।
हूँ, ये वही कंपनी है जो 5 मिनट क्राफ्ट, 1 2 3 गो, ब्राइट साइड, 7 सेकंड रीडर्स, लाला लाइफ और वैसे बहुत से चैनल्स को ओन करती है। यहाँ सिर्फ 5 मिनट क्राफ्ट के अंदर 13 चैनल्स आते हैं और इन 13 चैनल्स की वीडियोस को 19 भाषाओं में ट्रांसलेट करके 19 अलग-अलग चैनल्स पर अपलोड किया जाता है।
अच्छा,
यूट्यूब पर इनके 150 से ज्यादा चैनल्स हैं और
ऑनेस्टली मेरे को नहीं पता था कि इनके इतने सारे चैनल्स हैं।
टोटल सिर्फ यूट्यूब पर इनके 500 मिलियन से ज्यादा सब्सक्राइबर्स हैं और Facebook पर इनके 400 मिलियन से ज्यादा फॉलोअर्स हैं।
भाई
सिर्फ अप्रैल 2022 के अंदर इनके 8 बिलियन से ज्यादा व्यूज आए थे और इतने ही व्यूज इनके हर महीने आते हैं।
what the hell
और हाँ, ये मैं आपको सिर्फ इनके लॉन्ग वीडियोस पर आए व्यूज की बात कर रहा हूँ। इनके 100-150 मिलियन के आसपास Instagram और टिकटॉक पर भी फॉलोअर्स हैं और 20-25 के आसपास पिंटरेस्ट और स्नैपचैट पर भी होंगे। आकलन सोल पब्लिशिंग 150 मिलियन डॉलर यानी 1100 करोड़ रुपए हर साल यूट्यूब और Facebook से कमाती है। तो मेरे जैसे जितने भी लोग घोंचू 5 मिनट क्राफ्ट वालों का मजाक बनाते हैं, वो एक बात समझ लो कि ये कंपनी दुनिया की सबसे बड़ी मीडिया कंपनी है, डिज्नी और टी सीरीज से भी बड़ी।
भाई। सो या इस वीडियो को देखने के बाद मैं बिल्कुल कंफर्म हो गया कि ये जो 5 मिनट क्राफ्ट्स वाले वीडियो बनाते हैं ना, बहुत स्टूपिड स्टूपिड वाले, एक्चुअली में ये जानबूझ के बनाते हैं ताकि लोग इसको शेयर करें एंड ज्यादा करके रोस्टर्स इनका मजाक उड़ाए। मैंने बहुत बार इनके वीडियोस को ट्रेंड करते हुए देखा है एंड काफी बच्चों को भी देखा है इनके ओवर सैचुरेटेड कलरफुल वीडियोस देखते हुए। बेसिकली इनका टारगेट ऑडियंस हम नहीं है, बच्चे, एंड हम इनका मजाक उड़ा के इनडायरेक्टली इनका ही फायदा करा देते हैं। लाइक कितने बड़े बड़े इंडियन चैनल्स ने इनके ऊपर वीडियो बनाया होगा। लाइक ट्रिगर्ड इंसान ने कितने सारे वीडियोस बनाए हैं एंड इन पे व्यूज देखो 11 million, 14 million, 12 million, 32 million, 16 million, 29 million, 13 million, 15 million, 21 million and 17 million, 12 million and ऐसे बहुत सारे वीडियोस है यूट्यूब इंडिया में। सो ये लोग क्वालिटी से ज्यादा शेयरेबिलिटी पे ध्यान देते हैं and as soon as they figured out कि उनको बस ऐसे वीडियोस बनाने हैं, वो बस ऐसे ही वीडियोस बनाने लगे डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में। बेसिकली उनके वीडियोस को जैसा हमने इस शॉर्ट में देखा 19 लैंग्वेजेस में डब किया जा रहा है एंड रिस्पॉन्स भी खतरनाक मिल रहा है। अभी बहुत सारे चैनल्स इस स्ट्रैटेजी को अपना रहे हैं जहां पर वो अपने इंग्लिश लैंग्वेज वाले कंटेंट को डब करके डिफरेंट डिफरेंट लैंग्वेजेस में बांट रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट चैनल्स के थ्रू, ताकि जो लैंग्वेज का बैरियर है वो खत्म हो जाए। अगर किसी व्यूअर को उतने अच्छे से इंग्लिश नहीं आती है तो वो अपने लैंग्वेज में कंटेंट को देख सकता है, जिससे चैनल्स का क्या फायदा होता है, उनको ऐसी ऑडियंस मिल जाती है जिसको वो नॉर्मली तो कभी भी पहुंच नहीं सकते बट डब करके जरूर पहुंच सकते हैं। So it's a whole new audience. वैसे अगर आपको इंग्लिश बोलना अच्छे से सीखना है तो आप Cambly ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। Cambly इकलौता ऐप है इंडिया का which provides you one on one private English classes with tutors from the USA, UK and Canada. यह ऐप उन लोगों के लिए है जो लिखना और पढ़ना तो जानते हैं अच्छे से इंग्लिश में, बट कॉन्फिडेंटली इंग्लिश बोलने में स्ट्रगल करते हैं। यहाँ आप किसी भी कोर्स को सिलेक्ट कर सकते हो like business, English, personality development या आइल्स। Cambly के tutors are friendly and supportive जो आपके वीक एरियाज को इंप्रूव करने में मदद करेंगे without any judgement.
What is the best part of your day?
It's definitely sleeping.
<laughs>
So अभी Cambly को डाउनलोड करो एंड 15 मिनट का ट्रायल मिलेगा तुमको बस 99 रुपीज में। इस कोड को यूज करना मत भूलना। ओके, सो अब तो आपको पता लग चुका है कि कैसे कुछ चैनल्स लैंग्वेज बैरियर को बीट करके नई ऑडियंस तक पहुंच रहे हैं। बट ये तो हो गई व्यूज और सब्सक्राइबर्स की बात। एक्चुअली में ये इशू थोड़ा सा सीरियस भी है। इनके ऊपर आज से कुछ एक डेढ़ साल पहले andrei Terbea ने एक वीडियो बनाया था जिसमें वो बता रहे थे कि कैसे ये चैनल्स पहले तो अच्छा कंटेंट बनाया करते थे, बट जब से इनको पता चला है कि क्वालिटी से ज्यादा लोग कितना शेयर कर रहे हैं वो मैटर करता है, उन्होंने कंटेंट के नाम पर कुछ भी अपलोड करना स्टार्ट कर दिया, चाहे सेंस बने या फिर ना बने, कुछ भी अपलोड कर दो, लिटरली कुछ भी हैक्स अपलोड करने लगे। एंड ऐसे कुछ डेंजरस हैक्स भी अपलोड किए उन्होंने, जैसे स्ट्रॉबेरीज को ब्लीच में डुबा दोगे तो वो व्हाइट स्ट्रॉबेरी बन जाएगा, बट वो बच्चों के लिए कितना डेंजरस है वो भी कहीं नहीं बताते हैं। एंड वीडियो का टाइटल भी यही है कि hacks you should try at home. ऐसे बहुत सारे इंसिडेंट्स हुए थे जिनके बारे में andrei Terbea अपने वीडियो में बताते हैं, तो इस वीडियो को चेक करना बिल्कुल भी मत भूलना। But this made me realise कि corporations are slowly taking over YouTube. I mean unpopular opinion है, सुन लो, यूट्यूब का जो ट्रू एसेंस था ना कि एक इंसान कैमरा के सामने आके बैठता था एंड कुछ भी बोल सकता था एंड लोग उसके लिए ही उस इंसान को पसंद करते थे, बट वो चीज अब मेरे को थोड़ा सा धीरे धीरे गायब होता दिख रहा है। अब ऐसा लगता है कि कौन कितना ज्यादा पैसा लगा सकता है अपने वीडियोस में एंड कौन कितना ज्यादा ग्रैंड स्केल का वीडियो बना सकता है। मैं वेस्ट की बात कर रहा हूँ वैसे, क्योंकि इंडिया में तो I guess अभी भी ट्रू एसेंस है। अभी mrbeast का ही एग्जाम्पल ले लेते हैं तो वो इंडिविजुअली यूट्यूबर तो है, बट वो किसी कंपनी से कम नहीं है। उनके पास अपना प्रोडक्शन टीम है, उनके पास एडिटिंग टीम है, डबिंग टीम है, सब कुछ है उनके पास जो एक कंपनी के पास होनी चाहिए। तो वो भी किसी कंपनी की तरह ही बिहेव कर रहे हैं अभी, जहां पर वो अपने वीडियोस को डिफरेंट लैंग्वेजेस में डब करके नई ऑडियंस तक पहुंचना चाहते हैं। उनके काफी सारे चैनल्स है जो कि उनके सिर्फ डब्ड वाले वीडियोस डालते हैं। उनमें से एक है mrbeast हिंदी। इसको प्रमोट करने के लिए उन्होंने काफी सारे इंडियन यूट्यूबर्स का भी मदद लिया है, like mister Indian hacker, Mythpat, Fukra Insaan. तो कोई अगर इन कंपनीज को टक्कर दे सकता है तो वो सिर्फ mrbeast ही है, क्योंकि अगर आप इस प्लेटफॉर्म पर टिकना चाहते हो, बड़े लेवल पर कंपीट करना चाहते हो, तो आपको एक कंपनी की तरह एक्ट करना होगा। अगर नहीं करोगे तो उतने बड़े स्केल पर कंपीट कभी भी नहीं कर पाओगे। सो यहाँ तक वीडियो देख लिया है तो कमेंट कर देना बीस्ट। और अगर आपको नहीं पता कि इंडियन यूट्यूबर्स mrbeast की कॉपी क्यों करते हैं तो इस वीडियो को क्लिक करके अभी देख लो।